आप लोगों का स्वागत है मेरे एक और वीडियो में। आज का जो टॉपिक होने वाला है वो है सैयद वंश। तो ये जीके जीएस के 112 टॉपिक का ये टॉपिक नंबर सातवां है। इससे पहले टॉपिक नंबर छः तुगलक वंश आया था। तो तुगलक वंश की समाप्ति के बाद सैयद वंश का उदय हुआ, जो कि ज़्यादा समय तक नहीं रह पाए, ज़्यादा समय तक राज नहीं किए हैं उन्होंने। बस इस वंश ने सैंतीस साल तक राज किया है और इसमें से कुछ ही प्रश्न बनते हैं और ये वीडियो ज़्यादा लंबी होने वाली है नहीं, मात्र इसमें चौदह प्रश्न है, तो उसे देख लें तो आप सैयद वंश को आराम से समाप्त कर लेंगे, ठीक है। लेकिन सैयद वंश के बाद जो टॉपिक आने वाला है वो है लोधी वंश। तो टॉपिक नंबर आठवां जो होगा वो लोधी वंश होगा, तो उसके रिलेटेड उसमें काफ़ी ज़्यादा क्वेश्चन बनेंगे जो कि इंपॉर्टेंट है। तो फिर लोधी वंश में हम सब देखेंगे। फिलहाल हम सब सैयद वंश में देखते हैं और ये जीके जीएस का ये टॉपिक नंबर सातवां है और जल्दी जल्दी एक एक टॉपिक करते जाते हैं। और आज बिहार स्पेशल का भी दो टॉपिक मैं डालूंगा जो कि बहुत महत्वपूर्ण है। तो बिहार स्पेशल का मैंने पाँच ही टॉपिक डाला है, तो आज दो टॉपिक डाल दूंगा, छः और सात, तो आप उसे भी ठीक है। फिलहाल आते हैं सैयद वंश पे। तो सैयद वंश में चौदह प्रश्न है, तो चौदह प्रश्न हम सब बारी बारी से देखते हैं, ठीक है। तो पहला प्रश्न है, सैयद वंश के उदय किस वंश की समाप्ति पर हुआ था? तो आंसर होगा तुगलक वंश। तुगलक वंश की समाप्ति के बाद ही सैयद वंश का उदय हुआ था। सेकंड है, सैयद वंश के संस्थापक कौन थे? तो आंसर होगा खीज खां। थर्ड नंबर है, सैयद वंश के संस्थापक खीज खां ने सुल्तान की उपाधि न धारण कर कौन सी उपाधि धारण की? तो उन्होंने रैयत ए आला की उपाधि धारण की थी, ठीक है। ये सब पूछ लेता है। फोर्थ नंबर है, तैमूर लंग का सेनापति कौन था? तो खीज खां थे। चलिए पांचवा क्वेश्चन देखते हैं। पांचवा प्रश्न है, तैमूर के बेटे शाहरुख को नियमित रूप से कर कौन भेजता था? तो आंसर होगा खीज खां। सिक्स नंबर है, खीज खां की मृत्यु के बाद कौन गद्दी पर बैठा? तो उसका पुत्र मुबारक शाह गद्दी पर बैठा। मुबारक खान ने कौन सी उपाधि धारण की? सातवां प्रश्न देखिए, तो इन्होंने शाह की उपाधि धारण की थी, ठीक है। एट नंबर है, मुबारक शाह ने किसको संरक्षण दिया था? तो आंसर होगा याहिया बिन अहमद सरहिंदी, ठीक है, नाम था। चलिए नाइन नंबर देखिए, मुबारक शाह ने यमुना के निकट कौन सी नहर शहर की स्थापना की? तो मुबारकाबाद, ठीक है। तो ये नौवां प्रश्न हो गया आपका। चलिए आगे लास्ट और पांच प्रश्न देखते हैं। चलिए दसवां प्रश्न है, किसने सैयद वंश में अपने नाम के सिक्के चलाए? तो आंसर होगा मुबारक शाह। ग्यारहवां है, तारीख मुबारक शाही पुस्तक को किसने लिखा? तो याहिया सरहिंदी, जिसको संरक्षण प्रदान किए थे मुबारक शाह ने, ठीक है। ट्वेल्व नंबर है, सैयद वंश में सबसे योग्यतम शासक कौन था? तो आंसर होगा मुबारक शाह। थर्टीन है, सैयद वंश का अंतिम शासक कौन था? तो अलाउद्दीन आलम शाह, ठीक है। फोर्टीन नंबर है, सैयद वंश के बाद कौन सा वंश की नींव पड़ी? तो लोधी वंश। लोधी वंश में बहलोल लोधी ने ही अलाउद्दीन आलम शाह को हटा दिया था उसके पद से, ठीक है। तो ये चौदह प्रश्न थे सैयद वंश से रिलेटेड। काफ़ी छोटा वीडियो था ये, क्योंकि इसमें प्रश्न की संख्या बहुत न्यूनतम थी। तो जैसे जैसे प्रश्न है उस हिसाब से ही वीडियो का लेंथ जाता है। तो चौदह प्रश्न सफिशियंट थे सैयद वंश से रिलेटेड। अब देखेंगे लोधी वंश, जो टॉपिक नंबर आठवां होगा। और धीरे धीरे हम सब 412 टॉपिक, जैसा कि मैंने आप सबके बताया है, 100 टॉपिक आप फिक्स्ड जीके वाला कर लें, जिसे स्टैटिक जीके बोलते हैं, 200 टॉपिक आप बिहार स्पेशल का कर लें, और 112 टॉपिक आप पांच सब्जेक्ट जो कि आपकी हिस्ट्री, साइंस, पॉलिटी, इकोनॉमिक्स और ज्योग्राफी, इस पांच सब्जेक्ट से मैं आपको 112 टॉपिक हर एक चैप्टर का दूंगा, जिस अपना नोट्स प्रोवाइड करूंगा और क्वेश्चन बताऊंगा। तो क्वेश्चन के फॉर्मेट में कुछ आएंगे, जैसे अभी ये क्वेश्चन के फॉर्मेट में है, कुछ टॉपिक के फॉर्मेट में आएंगे, ठीक है। तो टॉपिक के फॉर्मेट में वो साइंस वाला पोर्शन आएगा, क्योंकि उसमें प्रश्नों की संख्या बहुत ज़्यादा बन जाएगी, तो उतना प्रश्न बहुत ज़्यादा हो जाएगा, 500 प्रश्न बन जाएगी एक एक चैप्टर से। तो इससे अच्छा है टॉपिक को कंप्लीट करेंगे हम सब। जैसे अगर माइक्रोकोंडिया पढ़ेंगे तो उसके विषय में पॉइंट वाइज जान लेंगे क्या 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 इंपॉर्टेंट पक्ष है इसके और क्या क्या एग्जाम में पूछ सकता है, ठीक है। तो इस हिसाब से हम सब काम करेंगे। उससे क्या होगा कि आपका टॉपिक कंप्लीट होगा और ये बस एक प्रैक्टिस है, ठीक है। आपको बुक पढ़ना ही पढ़ना है, आपको साइंस का बुक फॉलो करना है, जो भी आप फॉलो करते हैं, लूसेंट वगैरह के कर सकते हैं, या फिर आप परीक्षा वाणी की भी बुक आती है, तो आप टॉपिक पे अगर गौर करेंगे तो आप प्रीलिम्स आराम से क्वालिफाई करेंगे। और इस बार निगेटिव है तो आपको ये समझ बूझ के निर्णय लेना पड़ेगा कि कौन सा क्वेश्चन आता है, और क्वेश्चन आने के लिए आपको थोड़ा सा पढ़ाई करनी पड़ेगी, ठीक है। थोड़ा सा नहीं, मतलब अच्छे से पढ़ाई करनी पड़ेगी, हर एक टॉपिक को बारीकी से आपको जांच करना पड़ेगा। तो मैं बस आपको प्रैक्टिस करवाते जाऊंगा और अपना जो भी है नोट्स, मेरा जो एक्सपीरियंस है वो आप सबके साथ शेयर करते जाऊंगा। आप इन सब वीडियो को आराम से देखें, उसे नोट डाउन करें और याद करने का प्रयास करें, ठीक है। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में कुछ और टॉपिक के साथ। तब तक चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर लेंगे, ठीक है। तो thank you so much, bye bye.